प्यारे दोस्तों, आज की मेरी वीडियो उन लोगों के लिए है जिनको लाइफ में फेलियर्स देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो स्कूल एंड कॉलेज के एग्जाम्स हो या फिर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो या बिजनेस हो या फिर जॉब हो, आप हर मामले में हर जगह पीछे हैं। और अगर ऐसा ही चलता रहा ना तो आप अपने आप को डार्कनेस की तरफ लेके जा रहे हैं। एंड अगर आप इसी कंडीशन में लॉन्ग टर्म तक रहेंगे तो आपकी ज़िंदगी में सुकून के अलावा सभी चीज़ें होंगी, like depression, stress, anxiety, tension etcetera. तो अगर आप नहीं चाहते कि आपकी भी सिचुएशन ऐसी हो तो इसके लिए आपको जो एक काम करना है वो ये है कि आपको अपनी sleep cycle को सही करना होगा, because यही एक वो चीज़ है जो अगर आप कंट्रोल कर लिए तो आपके सारी प्रॉब्लम्स ग्रास रूट लेवल से ख़त्म हो जाएगी। लाइक आपके स्कूल एंड कॉलेज में अच्छे परसेंटेज आने लगेंगे, आप जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें अच्छा रैंक स्कोर कर पाएंगे, आप अपने जॉब में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, आपको बिजनेस में ग्रोथ मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग 3 बेस्ट वे जानेंगे स्लीपिंग टेक्निक का जो आपको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करना है। एंड अगर आप उसको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हैं तो आपकी सारी problem gradually grass root level से ख़त्म हो जाएंगी। पहले दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि कल रात को आप कितने बजे सोए थे। आंसर आप ऑनेस्टली दीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग हमारी वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्यारे दोस्तों, हेल्थ एक्सपर्ट शॉन स्टीवनसन का कहना है कि हमारे खाने और एक्सरसाइज करने से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हमारा एक अच्छी क्वालिटी ऑफ नींद लेना होता है। लेकिन सिर्फ कुछ ही लोग स्मार्ट sleep की वैल्यू जानते हैं और हम में से अधिकतर लोगों को इसकी रियल पावर का अंदाज़ा तक नहीं है। जबकि sleep फाउंडेशन द्वारा पब्लिश की गई स्टडी के अकॉर्डिंग असल में अगले दिन का मूड कितना सही होगा और हेल्थ कैसी होगी, कितने एनर्जाइज, प्रोडक्टिव एंड फोकस होंगे, ये हमारे सोने के तरीके एंड क्वालिटी ऑफ sleep पर ही डिपेंड करता है। चलिए आइए अब हम लोग कुछ इंटरेस्टिंग स्टैटिस्टिक्स देखते हैं। दोस्तों, जो एडल्ट्स होते हैं उन्हें ऑलमोस्ट 7 और मोर आवर की sleep लेनी ही चाहिए। यूएस के स्टेट्स पर एक रिपोर्ट रिलीज की गई थी जिसमें हवाई, केंटुकी एंड वेस्ट वर्जीनिया को वर्स्ट स्लीपिंग स्टेट बताया गया, while Colorado, Minnesota and Vermont को बेस्ट स्लीपिंग स्टेट बताया गया। More than 1/3 of adults sleep less than 7 hour per night on average. एक रिपोर्ट की बात करें तो up to 70% of older adults में इंसोमिया के सिम्टम देखने को मिल रहे हैं। जिन्हें इंसोमिया का मतलब नहीं पता, मैं उनको बता देता हूँ। इंसोमिया एक स्लीपिंग डिसऑर्डर है जिसमें ना तो आप अच्छे से सो पाते हैं और ना अच्छे से जाग पाते हैं। मतलब कि ये है कि जब आप सोते हैं तो अच्छे से ना आपको नींद आती है एंड जब आप जागे हुए होते हैं तो आपको नींद आती रहती है एंड अच्छे से आप अपनी प्रोडक्टिविटी को दिखा नहीं पाते एंड आपकी प्रोडक्टिविटी घटती चली जाती है। तो अगर आपको इंसोमिया कुछ हफ्ते हैं तो चल जाएगा, लेकिन अगर आपको लॉन्ग टर्म में इंसोमिया के सिम्टम मिल रहे हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन है।
आप इसको डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करिएगा। इसमें ना तो आप अच्छे से सो पाते हो ना ही जाग पाते हो। मतलब कि जब आप सोए हुए होते हो तो आपकी जो आपकी क्वालिटी ऑफ sleep है वो अच्छे से नहीं हो पाती है, एंड जब आप जागे हुए होते हैं तो आपको नींद आते रहती है एंड आपकी प्रोडक्टिविटी उतनी अच्छी नहीं होती जितना कि एक्चुअल में होना चाहिए। तो आप इंसोम्निया के सिम्टम अगर आपके अंदर हैं तो प्लीज़ आप अपनी हैबिट्स को चेंज करिए। एंड इसी वीडियो में मैं जो बताने वाला हूँ, जो 3 टेक्निक्स, उनको आप अच्छे से फॉलो करिएगा जिससे कि आप अपनी sleep क्वालिटी को इम्प्रूव कर पाएँ एंड अपनी प्रोडक्टिविटी को आप इंक्रीज़ कर पाएँ। फ्रंटियर्स इन न्यूरोलॉजी के अकॉर्डिंग कम नींद लेने वाले लोग अच्छी नींद लेने वाले लोगों से कम प्रोडक्टिव और कम एनर्जाइज रहते हैं। इवन कि आपको ये पता है, अगर आप लगातार 10 दिन तक 6 से 7 या उससे भी कम घंटे की नींद लेते हो तो 10 दिन बाद आपको वैसा ही सेम फील होगा जैसे 24 घंटे तक बिना सोए हुए होते हैं। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं कि sleep एक्चुअल में होती क्या है एंड sleep की इम्पोर्टेंस क्या है हमारी लाइफ। अगर हमें नींद आती है और हम कम्प्लीटली बेहोश होकर सो जाते हैं, जहाँ सीधी हमारी आंखें अगले ही दिन सुबह खुलती है, तो इस एक रात की नींद में हमारे ब्रेन का हर 90 मिनट्स में sleep के इन 3 फिजिक्स में घूमता रहता है, जो है deep sleep, light sleep and REM sleep, जिसे ड्रीम sleep भी कहते हैं। deep sleep को आप एक पॉजिटिव डिलीवरी सर्विस की तरह देख सकते हो, जहां पूरे दिन में इस पोस्ट ऑफिस यानी आपके ब्रेन में कई सारे मेल्स यानी इंफॉर्मेशन कलेक्ट होते हैं। आपने आज क्या पढ़ा, क्या लिखा, अच्छे बुरे मोमेंट, सब कुछ आपके हिप्पोकैम्पस में स्टोर होता है, जो आपके ब्रेन का एक तरीके का टेम्पररी स्टोरेज स्पेस है, जिसमें कौन से इंफॉर्मेशन को मेमोरी की तरह आपके ब्रेन में परमानेंटली स्टोर कराया जाएगा और कौन कौन से इंफॉर्मेशन यूजलेस है वो यही डिसाइड होती है। जहां deep sleep में आप सभी मेल्स को यानी इंफॉर्मेशन को डिलीवर ट्रक में डाल के इसके परमानेंट एड्रेस तक पहुंचाते हो, यानी आपकी टेम्पररी मेमोरी को परमानेंट बनाते हो। और अगर आप सोने में देर करोगे, जहां आप सोने से पहले अपना फ़ोन यूज़ करने में या फिर कुछ और काम करने में अपने sleep शेड्यूल को शुरू के कुछ घंटे वेस्ट कर दोगे, तो आप अपने deep sleep को मिस कर दोगे, जहां यह सारे डिलीवरी ट्रक्स आपके फाइनल डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंच पाएंगे और हमेशा के लिए खो जाएंगे। क्योंकि deep sleep के बाद ही आती है लाइट sleep, जहां आप अपने पोस्ट ऑफिस साफ कर रहे होते हो। लाइट sleep का मेन रोल होता है आपके हिप्पोकैम्पस को साफ करना, जहां आपने जो कुछ भी सीखा है, कोई भी मेमोरी बनाई है, कुछ भी याद करा हो, वो अगर deep sleep के प्रोसेस में परमानेंटली स्टोर नहीं हुआ तो लाइट sleep में सब कुछ साफ हो जाएगा। और अगर आप 16 घंटे से ज़्यादा जागे हुए हो तो आपके ब्रेन के लिए किसी भी इंफॉर्मेशन को होल्ड करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, जहां आपका हिप्पोकैम्पस फुल हो जाता है और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होल्ड नहीं कर पाता।
आपने भी ये नोटिस करा होगा कि जब आप अपने आप को फोर्स करके बिना सोए लेट नाइट तक कुछ भी पढ़ने की कोशिश कर रहे होते हैं तो आप एक ही लाइन को बार बार पढ़ रहे होते हो। ज़्यादातर लाइट sleep हमारे sleep शेड्यूल के एंड में होती है, जहां कई बार सुबह जल्दी उठना और आपके लाइट sleep के मेमोरी रिफ्रेश के प्रोसेस को डिस्टर्ब कर सकता है। अगर आप इससे भी ज़्यादा जल्दी उठ जाते हो तो आप अपने रैम sleep को भी डिस्टर्ब कर दोगे। रैम sleep का मतलब होता है रैपिड आई मूवमेंट। अगर आप किसी को सोते हुए नोटिस करा होगा तो अपनी रैम sleep के फीस में ऐसा होता है तो आप देखेंगे कि उसके बंद आंखों की पुतलियाँ हल्की फुल्की हिल रही होती है और उसकी बाकी सारी बॉडी पैरालाइज हो चुकी होती है, जहाँ वो चाह कर भी अपनी बॉडी को मूव नहीं कर पा रहा होता है। Now REM sleep के टाइम आपके ब्रेन में क्या हो रहा होता है, इसे समझने के लिए हमें एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अगर deep sleep एक ऐसा प्रोग्राम है जो आपके लिखे हुए सारे मेल्स यानी इंफॉर्मेशन को एक परमानेंट जगह स्टोर करता है, तो वही रैम sleep एक ऐसा प्रोग्राम है जो सभी नोट्स को स्टडी करता है, एडिट करता है, कोई एक सेंस बना के एक दूसरे से लिंक करता है और एक स्टोरी बनाता है जिसे सोते हुए आप ड्रीम्स के फॉर्म में एंजॉय कर पाते हो। रैम sleep में आपका ब्रेन आज के सारे इंफॉर्मेशन को आपके पास्ट के किसी भी तरीके से कनेक्ट करने की कोशिश करता है, जो आपकी क्रिएटिव साइड को अनलॉक करता है। और अगर आप अपनी रैम sleep को मिस करने लगोगे तो आपकी क्रिएटिविटी भी कम होती चली जाएगी और आप अपनी लाइफ के नॉर्मल प्रॉब्लम्स का भी कोई क्रिएटिव सॉल्यूशन नहीं निकाल पाओगे। और अगर हम अच्छे से 7 से 9 घंटे की दिन नहीं लेंगे तो हम इन 3 sleep फिजिक्स में किसी न किसी को ज़रूर मिस कर देंगे, जो हमारी हेल्थ, ब्रेन, प्रोडक्टिविटी, मूड और लाइफ में अलग अलग तरह से इम्पैक्ट करने लगेंगी। नाउ हम आगे बढ़ते हैं एंड वो 3 बेस्ट टिप्स जानते हैं जो आपको एक अच्छी sleep लेने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। Number 1, create a sleep sanctuary. हमारा ब्रेन कुछ इस तरह से डिज़ाइन है कि ये हमारे बिहेवियर को ऑटोमेट करने के लिए हर जगह पैटर्न्स ढूंढता है। जैसे कि आप किचन में जाते हो तो आपका ब्रेन खाना खाने या खाना बनाने के लिए ऑटोमेटिकली मोड ऑन कर देता है, तो सोचना नहीं पड़ता कि आप करने क्या आए हो। आपके ब्रेन में हर जगह एक फिक्स रोल बन गया है, जहाँ जाते हो बिना सोचे समझे एक काम करने लग जाते हो। कुछ इसी तरह से ही आप अपने बेड को सोने के लिए ही यूज़ करोगे तो आपका ब्रेन इस पैटर्न को पकड़ लेगा। ऐसा लगेगा कि बेड का मतलब नींद। वही अगर आप अपने बेड को और बाकी काम के लिए यूज़ करोगे, इससे आपकी मेंटली अपने आप को सोने के लिए प्रिपेयर नहीं कर पाओगे। जैसे कि अगर आप बेड पर पढ़ने लगोगे या फिर फ़ोन का यूज़ करने लगोगे या फिर खाना खाने लगोगे और इस बेड पर सोते हुए ये सारी चीज़ें और एक्टिविटीज़ करने लगोगे तो आपका जो ब्रेन है इन सारी एक्टिविटीज़ में कंफ्यूज हो जाएगा और नींद आने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। नाउ हम आगे बढ़ते हैं एंड हमारा नंबर 2 पॉइंट देखते हैं। नंबर 2 पॉइंट है सनलाइट एंड Circadian रिदम।
आपकी आज रात की नींद की क्वालिटी कैसी होगी, इसकी शुरुआत आपके सुबह से हो ही जाती है। हम सब की बॉडी में एक सर्कैडियन रिदम होता है, जहां हमारी बॉडी 24 घंटे में रात या दिन के हिसाब से कोई फिजिकल, मेंटल और बिहेवियरल चेंज कर सकती है। जहां सनलाइट के हेल्प से हमारी बॉडी अपने सर्कैडियन रिदम को मेंटेन करके रखती है। सूरज की रोशनी लेने से हमारी बॉडी में अपने आप ही हार्मोन रिलीज होने लगते हैं, जिसकी दिन भर में ज़रूरत होती है, जो आपके बायोलॉजिकल क्लॉक को मेंटेन रखता है, जिससे आपके ब्रेन को पता रहता है कि कब दिन है जब आपको जागे रहना है, काम करना है, और कब रात है जब आपको रेस्ट करना है। हर दिन सिर्फ 30 मिनट्स के लिए डायरेक्ट सनलाइट लेने से आपकी sleep क्वालिटी बहुत हद तक बेहतर हो जाती है। बहुत कम सनलाइट लेने से, बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल एक्ट के एक्सपोजर से हमारे ब्रेन को पता ही नहीं चल पाता कि कब सोना है और कब जागना। नाउ हम आगे बढ़ते हैं। हमारा पॉइंट नंबर 3 है avoid screen before bed time. Well we all know, आजकल के बच्चे हो या जवान, अधिकतर लोग सोने से पहले रात को घंटे बेड पर लेटे लेटे फ़ोन का यूज़ करते रहते हैं, जब तक उनकी आंखें थक ना जाए और उन्हें नींद ना आ जाए। जबकि किसी भी डिजिटल स्क्रीन से निकलने वाली ब्लू लाइट हमारे बायोलॉजिकल क्लॉक को डिस्टर्ब कर सकती है। एक स्क्रीन से निकलने वाली लाइट पर फोकस करने से हमारे ब्रेन को यही लगने लगता है कि अभी भी दिन हो रहा है, जिससे हमें नींद आने में बहुत प्रॉब्लम हो सकती है और हमारे deep sleep डिले हो सकती है। इसीलिए सोने से 1-1.5 घंटे पहले सभी तरह की स्क्रीन को अपने फ़ोन, लैपटॉप, टीवी एक्सेट्रा को अपने आप से दूर रख दीजिए, जो शुरुआत में आपके लिए बहुत ज़्यादा टफ होगा, लेकिन वक्त के साथ साथ आप बोर होकर सोने लगोगे। यह एक ऐसी आदत है जिसे जितनी जल्दी आप अपने लाइफ में ऐड कर लो, आपके लिए उतना ही अच्छा होगा। यह आपकी नींद ना आने वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा और साथ ही साथ आपकी नींद की क्वालिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। तो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ऐसा लगता है कि आज की इस वीडियो ने आपकी लाइफ में कोई वैल्यू ऐड की है, तो इस वीडियो को अपने दो खास दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और अगर आपको ऐसा नहीं लगता है तो इस वीडियो को डिसलाइक कर दीजिएगा। आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए thank you very much.